नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 15 जुलाई, ठीक है। 15 जुलाई को आपको बता दें कि ssc cgl का जो एग्ज़ाम आपका स्टार्ट हुआ था आपका 14 जुलाई को, तो 15 जुलाई को दोस्तों आपका किसी भी शिफ्ट में कोई एग्ज़ाम नहीं है, ठीक है। तो ये वीडियो दोस्तों उनके लिए है जिनका आगे आने वाली शिफ्टों में एग्ज़ाम होना बाकी है। इस वीडियो का जो प्रश्न है आपके उसी के लेवल के लिए गए हैं जिस लेवल के प्रश्न आपके 14 जुलाई के पूछे गए हैं, उससे ही संबंधित प्रश्न ही लिए गए हैं उन्हीं टॉपिक से, ठीक है। तो जिन लोगों का एग्जाम में वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ssc cgl से हर पल अपडेट को पाने के लिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो हमारा आज का जो पहला प्रश्न है वो पूछा गया है आपसे कि नीति आयोग के प्रथम सीईओ कौन है, ठीक है। नीति आयोग के प्रथम महिला सीईओ कौन है, तो who is the first women CEO of NITI Aayog, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा सिंधु श्री खुल्लर, ठीक है। सिंधु श्री खुल्लर दोस्तों आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा बात कर लेते हैं नीति का, नीति आयोग का फुल फॉर्म का। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India, ठीक है। इसका आपका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना की बात करेंगे तो इसका जो स्थापना है 2015 में हुआ था 1 जनवरी को, ठीक है। कब हुआ था? तो 1 जनवरी 2015 को हुआ था और ये आपका योजना आयोग का स्थान लिया था, ठीक है। योजना आयोग का जो आपका स्थान लिया था, तो योजना आयोग आपका अप्रैल दो हज़ार चौ-, अप्रैल 2014 में ही ख़त्म हो गया था। इसके बाद से आपका 2015 में आपका नीति आयोग का स्थापना हुआ था। नीति आयोग के उद्देश्य की बात करेंगे तो इसका जो उद्देश्य क्या-क्या है, तो संघवाद को बढ़ावा देना, गरीबी रेखा का आकलन करने में मदद करना इत्यादि आपका नीति आयोग का क्या है, तो आपका उद्देश्य है, ठीक है। इसके अलावा नीति आयोग के अध्यक्ष की बात करेंगे तो वो है कौन या होते कौन हैं, तो नीति आयोग के जो भी अध्यक्ष होंगे वो आपके पदेन प्रधानमंत्री ही होंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका प्रधानमंत्री हो जाएगा। प्रधानमंत्री की बात करेंगे तो वर्तमान में आपके प्रधानमंत्री हैं कौन, तो श्री नरेंद्र मोदी जी आपके वर्तमान में क्या हैं, तो प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। तो नीति आयोग का स्थापना आपका 2015 में हुआ था। ये नरेंद्र मोदी आपके 2014 से ही क्या हैं, आपके प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। तो अब तक एकमात्र अध्यक्ष नीति आयोग के कौन है, तो आपके नरेंद्र मोदी जी ही हैं, ठीक है। इसके अलावा नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष की बात करेंगे तो अरविंद पनगड़िया, ठीक है। प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे, तो अरविंद पनगड़िया थे। और प्रथम सीईओ कौन थे, तो सिंधु श्री खुल्लर थे, जो कि प्रथम सीईओ के साथ प्रथम महिला सीईओ भी थे, ठीक है। क्योंकि इसके बाद आपका कोई भी अभी तक महिला सीईओ है जो कि बनी नहीं है, ठीक है। इसके अलावा वर्तमान अध्यक्ष की बात तो हम लोग कर लिए कि नरेंद्र मोदी हैं। उपाध्यक्ष की बात करेंगे तो सुमन बेरी, ठीक है।
सुमन बेरी दोस्तों वर्तमान में इनके अध्यक्ष हैं और सीईओ कौन है? तो वी वी आर सुब्रमण्यम इसके क्या हैं? सीईओ हैं, ठीक है। इनके पहले कौन थे? तो इनके पहले जो आपके सीईओ थे परमेश्वरन, ठीक है, आर परमेश्वरन इनके सीईओ थे इसके पहले, अब है आपका बी आर सुब्रमण्यम, ठीक है। इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स आपका जो प्रश्न आपका कल यानी कि चौदह तारीख के जो प्रश्न आपके आए थे उसका मैंने उस ए, जो हमारे द्वारा एक क्यूज चलाया जाता है, ठीक है, कौन सा क्यूज चलाया जाता है? तो प्रयास ऑनलाइन क्यूज, जिसका डिस्प्ले आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा, ठीक है, पोस्टर आपको दिख रहा होगा। प्रयास ऑनलाइन जो क्यूज है हमारे द्वारा चलाया जाता है, उसी का जो पीडीएफ है बारह दिनों का क्यूज आपका संचालित हुआ था, इसमें इंग्लिश और जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए थे। तो जीके जीएस का डेटा हम निकाले हैं तो 25 क्वेश्चन आपका प्रत्येक दिन पूछा जाता था, 300 प्रश्नों का पीडीएफ है। हमने आपको कल फ्री ऑफ कॉस्ट सभी को प्रोवाइड कराया था, जो लोग भी व्हाट्सएप के माध्यम से इसे प्राप्त किए हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इससे जो प्रश्न आपको देखने को मिला था कि नहीं मिला था। जो जो भी प्रश्न आपको देखने को मिला है हमने टेलीग्राम चैनल पे कम्युनिटी के माध्यम से आपको बताया है, तो आपको देखने को मिला था। इसके साथ प्रयास ऑनलाइन क्यूज में आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो शुल्क मात्र फोर्टी नाइन रुपये है। व्हाट्सअप नंबर है nine nine seven three seven four one triple six, ठीक है, यह हमारा ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इससे जुड़कर और भी ऑनलाइन क्यूज जो आपका चल रहा है उसका जानकारी ले सकते हैं। मान लीजिए कि ये क्यूज आपका एक जुलाई से स्टार्ट हुआ था तो आज है आपका पंद्रह जुलाई, ठीक है, तो एक से लेकर चौदह जुलाई तक का क्यूज आपको है पर्सनली भेजा जाएगा। जब भी आपको टाइम मिले उसको आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा। इसके बाद इसका पीडीएफ भी आपको दिया जाएगा सभी शिफ्टों का, ठीक है। चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न आपसे पूछा गया है वो पूछा गया है कि किस प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी को कैप्टन कूल के नाम से जानते हैं, ठीक है, यानी कि which famous Indian player is known as captain cool, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा महेंद्र सिंह धोनी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न तो आपके चौदह तारीख को पूछे नहीं गए हैं, लेकिन हाँ अगले शिफ्ट में पक्का पूछे जाएंगे आने वाले शिफ्टों में, ठीक है। तो महेंद्र सिंह धोनी तो आपका कैप्टन कूल इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा हरियाणा हरिकेन की बात करेंगे, ये किस ये किन का निक नेम है? तो ये आपका कपिल देव का निक नेम है। कपिल देव कौन है? तो ये भी आपका क्रिकेटर है, महेंद्र सिंह धोनी की तरह ही। इन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड कप जिताया था, इन्हीं के कप्तानी में भारत पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। इसके अलावा दूसरी बार वनडे वर्ल्ड कप आपका 2011 में जीता था महेंद्र सिंह धोनी के कप्तानी में, ठीक है। इसके अलावा द ग्रेट वॉल किसे कहते हैं? तो राहुल राहुल द्रविड़ जी को कहते हैं। उड़न परी, गोल्डन परी, पायलू एक्सप्रेस किसे कहते हैं? तो पीटी उषा जी को कहते हैं। ढिंग एक्सप्रेस किसे कहते हैं? तो हिमा दास को ढिंग एक्सप्रेस कहा जाता है। इसके अलावा चकदा एक्सप्रेस या बाबुल किसे कहते हैं? तो झूलन गोस्वामी को कहा जाता है। झूलन गोस्वामी के ऊपर एक फिल्म भी आ रहा है जिसका जो अभिनेत्री हैं आपके अनुष्का शर्मा जी हैं। झूलन गोस्वामी के ऊपर फिल्म भी आ रहा है तो आप लोग उसको देख भी सकते हैं। मास्टर ब्लास्टर किस किनको कहा जाता है? तो सचिन तेंदुलकर को कहा जाता है। इनको भारत रत्न में मिल चुका है, कब मिला है कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए। यूनिवर्स बॉस किसे कहते हैं? तो क्रिस गेल को कहा जाता है। क्रिस गेल के बारे में आप लोग बखूबी जानते होंगे जो आईपीएल देखते थे।
इसके अलावा टर्मिनेटर किसको कहा जाता है? हरभजन सिंह को जा, कहा जाता है। इनके ट्विटर अकाउंट में भी जाइएगा तो टर्मिनेटर इनका लगा होगा, ठीक है। जम्बो किसे कहा जाता है? तो आपका अनिल कुंबले को कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका कि वर्ष 2022 तक किस भारतीय संगीतकार के पास सबसे अधिक ऑस्कर पुरस्कार है, ठीक है, यानी कि which Indian music composer has the most Oscar till the year 2022, ठीक है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए आर रहमान, ठीक है, ए आर रहमान इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा ऑस्कर जो अवार्ड है उन्नीस सौ बिरासी में किन्हें मिला है? तो भानु अथैया को मिला है। सत्यजीत रे को कब मिला है? तो उन्नीस सौ बिरानवे में मिला है। परिणाम पुकटी को कब मिला है? तो परिणाम पुकटी को पुकटी को मिला है 2009 में। 2009 में दो लोगों को और मिला था, जिसे ए आर रहमान और गुलजार, ठीक है, ये तीन लोगों को 2009 में ही आपका ऑस्कर अवार्ड मिला है। इसके अलावा कार-, कार्तिकी गोंजाल्विस और गुंती में गुनीत मेंग मोंगा द एलिफेंट व्हिस्पर्स के लिए 2023 में ऑस्कर मिला है, ठीक, इनको मिला है, ठीक है, किनको किनको? तो कार्तिकी गोंजाल्विस को और गुनीत मोंगा को द एलिफेंट व्हिस्पर्स के लिए। इसके अलावा आर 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 के जो फिल्म का एक गाना है नाटू नाटू, उनको भी 2023 में अवार्ड ये मिला है। इसके अलावा ऑस्कर अवार्ड की जो शुरुआत है आपका उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। फिल्म के क्षेत्र में सबसे बढ़िया अवार्ड है। भारत के लिए प्रथम ऑस्कर आपका भानु अथैया को, भानु अथैया ने जीता था। कब जीता है? तो उन्नीस सौ बिरासी में जीते थे। इसके अलावा ग्रे-, प्रथम ग्रैमी अवार्ड की बात करेंगे तो पंडित रविशंकर ने जीता है। पंडित रविशंकर से संबंधित आज ही आपको एक प्रश्न देखने को मिला था कि इनको भारत रत्न अवार्ड कब दिया गया था, तो भारत रत्न अवार्ड इनको दो उन्नीस सौ निन्यानवे में दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा अगला है कि प्रथम नोबेल किसे दिया गया है, तो प्रथम नोबेल दिया गया था आपके रविन्द्रनाथ टैगोर को, ठीक है। इसके अलावा प्रथम रेमंड मैग्सेसे पुरस्कार किसे दिया गया है, तो आचार्य विनोबा भावे को दिया गया है, ठीक है। इसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी मैदान पर होते हैं, ठीक है, यानी कि how many players are on the field in on the field in a football team, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपका हो जाएगा ग्यारह, ठीक है। फुटबॉल से संबंधित जो आपका एक संस्था है फीफा, उसकी स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ चार में हुआ था। फीफा का मुख्यालय कहाँ है? ज्यूरिख में है। ज्यूरिख कहाँ पड़ता है? तो स्विट्जरलैंड में पड़ता है। इसके अलावा फीफा महिला दो हज़ार तेईस की मेजबानी कौन करेगा? तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों संयुक्त रूप से करेगा, ठीक है। इसके अलावा फीफा, फीफा वर्ल्ड कप भी होता है आपका क्रिकेट की तरह, तो वर्ल्ड कप इसका आयोजित हुआ था दो हज़ार बाईस ईस्वी में। कहाँ पर हुआ था? तो कतर में इसका आयोजन हुआ है। इसके अलावा इसके जो विजेता कौन बना था? विजेता बना था आपका अर्जेंटीना। कौन अर्जेंटीना? तो मेसी आप लोग जानते होंगे, मेसी इसी देश से खेलते हैं। इसके अलावा उप विजेता कौन बना था? उप विजेता बना था आपका फ्रांस, ठीक है। तो ये आपका फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस से संबंधित कुछ फैक्ट्स हैं, पक्का अगले शिफ्ट में देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो पाँच खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल में कितने? तो छः खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल में दोस्तों आपका नौ खिलाड़ी होते हैं। रग्बी फुटबॉल में एक गेम है, उसमें आपका पंद्रह होता है। क्रिकेट में कितना होता है? तो ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। हॉकी में बात करेंगे तो इसमें भी ग्यारह खिलाड़ी ही होते हैं। नेट बॉल में बात करेंगे तो सात और कबड्डी में भी कितने खिलाड़ी होते हैं? तो सात खिलाड़ी ही होते हैं, ठीक है। इसके अलावा फुटबॉल टीम, फुटबॉल मैच की अवधि की बात करेंगे तो नब्बे मिनट का आज का खेल होता है। हॉकी की बात करेंगे तो साठ मिनट का खेल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अम्बुबाची मेला का जो आयोजन है किस राज्य में किया जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका आज पूछा गया था, आपका लैंग्वेज इसका थोड़ा सा डिफरेंट था, लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया था अम्बुबाची मेला का आयोजन है किस मंदिर में होता है, ठीक है। तो देखिए Ambubachi Mela is organised in which state, ठीक है। तो असम, असम में तो पहले मनाया जाता है। असम में दोस्तों एक असम का राजधानी क्या है ये पहले आप लोग बताइए, ठीक है। तो असम का जो राजधानी है दोस्तों वो है आपका गुवाहाटी, ठीक है। क्या है? गुवाहाटी है। गुवाहाटी में एक बहुत ही सुप्रसिद्ध मंदिर है कामाख्या मंदिर, ठीक है। उसी के परिसर में अम्बुबाची जो मेला है वो आपका मनाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा भारत का सबसे बड़ा धार्मिक मेला की बात करेंगे तो ये है आपका कुंभ मेला। कुंभ मेला है ये दोस्तों आपका चार जगह पे लगती है कुंभ मेला, ठीक है। कहाँ कहाँ लगता है? तो प्रयागराज में लगता है, इसके अलावा हरिद्वार में लगता है, इसके अलावा उज्जैन और नासिक, ठीक है। ये चार जगह दोस्तों आपका कुंभ मेला लगता है जो कि भारत का सबसे बड़ा धार्मिक मेला है, ठीक है। इसके अलावा भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो मेड्राम यात्रा है, ठीक है। मेड्राम यात्रा मेला है जो कि तेलंगाना में लगता है, चार दिनों तक ये मेला लगता है। इसके अलावा सबसे बड़ा पशु मेला की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका सोनपुर में लगता है, ये आपका बिहार में है। इसके अलावा प्रसिद्ध जो माघी मेला है वो आपका अर्ध कुंभ इनसे कहा जाता है जो कि उत्तर प्रदेश में लगता है। और विश्व पुस्तक मेला की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका दिल्ली में लगता है, दिल्ली के प्रगति मैदान में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, तत्वबोधिनी सभा का स्थापना है देवेंद्रनाथ टैगोर ने किस वर्ष में किया था, यानी कि in which year was the Tattvabodhini Sabha founded by Debendranath Tagore, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका एट्टी थर्टी नाइन इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पर किया था? कोलकाता में किया था फ्रेंड्स, ठीक है। इसके अलावा ये प्रश्न हमने क्यों लिया है तो उसको अभी आगे चलकर आपको मालूम चलेगा, ठीक है। इसके अलावा प्रार्थना समाज एक है, प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ छिहत्तर में हुआ था। किसने किया था? तो आत्मा राम पांडुरंग के द्वारा किया गया था। इसके अलावा और इनके जो सहायक थे, सहयोगी थे, महादेव गोविंद रानडे ने किया था। कहाँ पर किया था? मुंबई में किया था। इसके अलावा प्रार्थना समाज के चार मांग थे जो कि इस प्रकार थे: महिला शिक्षा, जाति व्यवस्था को निरस्त करना, विधवा पुनर्विवाह, इसके अलावा पुरुष तथा महिलाओं के शादी हेतु उम्र सीमा में वृद्धि करना, ठीक है। इसके अलावा अगला है आपका ब्रह्म समाज की स्थापना, ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था, कोलकाता में। किया कि किसने था? राजा राम मोहन राय ने किया था। राजा राम मोहन राय का पहले का नाम राजा सॉरी राम मोहन राय था। राजा की उपाधि इनको दिया गया था किन्हीं के द्वारा, किनके द्वारा दिया गया था? तो अकबर द्वितीय के द्वारा दिया गया था, ठीक है, जो कि उत्तर मुगल कालीन शासक थे। इसके अलावा अगला है आर्य समाज की स्थापना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन लेने का ही मेरा मकसद ये था कि आर्य समाज की जो स्थापना है आज के आपके सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया था, मतलब चौदह तारीख के सेकेंड शिफ्ट में कि अठारह सौ पचहत्तर में किस समाज का स्थापना हुआ था, जिसका ऑप्शन आपका आर्य समाज दिया गया था। इसके अलावा हुआ पर कहाँ था? ये आपका मुंबई में हुआ था, दयानंद सरस्वती जी के द्वारा किया गया था। तो सत्य शोधक समाज की स्थापना बात करेंगे तो अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था, महाराष्ट्र में ज्योतिबा फुले के द्वारा किया गया था। तो आपसे निवेदन है कि ये सभी जो आपके समाज हैं, ब्रह्म समाज हो गए, आर्य समाज हो गए, सत्य शोधक समाज हो गए, इसके अलावा तत्वबोधिनी सभा हो गया, ठीक है, इस सभी को दोस्तों आपको क्या करना है, बस तीन चीज़ याद रखना है। पहली बार तो वर्ष, किस वर्ष में इसका स्थापना हुआ है, दूसरा आपको याद रखना है किसने किया है, और तीसरा आपको याद रखना है कहाँ हुआ है, ठीक है। बस इतना ही आप लोग याद रखिए, इससे ज़्यादा डीप आपको नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दोस्तों आपसे पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है राष्ट्रपति के द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान की बात करता है, यानी कि which article of the Indian constitution talk about oath and affirmation by the president, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, अनुच्छेद साठ यानी कि सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। अनुच्छेद सिक्सटी दोस्तों इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से संबंधित एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद है अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बावन, जो कि राष्ट्रपति के पद से संबंधित है। इसके अलावा अनुच्छेद जो तिरपन है वो दोस्तों कार्यपालिका का प्रधान जो होगा वो आपका राष्ट्रपति होगा, उससे संबंधित है। राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगा जा, लगाया जाता है वो आपका अनुच्छेद इकसठ के तहत लगाया जाता है। इसके अलावा राष्ट्रपति का जो क्षमादान है वो दोस्तों आपका अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत है। महान्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, आपका राष्ट्रपति करता है, अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत करता है, ठीक है। महान्यायाधीश करता कौन है, तो राज्य और केंद्र के बीच जो आपके जो भी वित्तीय मामला होते हैं उस पर आपका जो हस्तक्षेप करता है वो आपका महान्यायाधीश करता है, इसे आपका केक भी बोला जाता है। अनुच्छेद आपका एक सौ अड़तालीस से एक सौ इक्यावन तक आपका जो प्रावधान है केक के बारे में ही दिया गया है। अनुच्छेद एक सौ तेईस की बात करेंगे तो राष्ट्रपति का अध्यादेश, ठीक है, राष्ट्रपति का अध्यादेश संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, एक दो तीन, ठीक है। ये अध्यादेश ये क्या होता है फ्रेंड्स, तो आपको बता दें अध्यादेश जब संसद, ठीक है, संसद मतलब कौन, लोकसभा या राज्यसभा, ठीक है, जब संसद दोस्तों आपका सत्र में नहीं चल रहा हो, ठीक है, सत्र में नहीं चल रहा हो और आपको देश के कानून का जरूरत हो, उस समय आपका क्या होगा, तो उस समय आपका राष्ट्रपति जो कि अध्यादेश लाएगा, किसके सिफारिश पर लाएगा, मंत्रिमंडल के सिफारिश पर लाएगा, ठीक है। अध्यादेश का एक एग्जाम्पल दे तो कृषि कानून, ठीक है, जो कि बहुत ही आपका विवादित कानून रहा था, जो कृषि कानून था वो दोस्तों आपका अध्यादेश के द्वारा ही लाया गया था। हालांकि कृषि कानून के पीछे कौन सा जरूरी काम था ये तो पता नहीं, लेकिन हाँ कृषि कानून आपका अध्यादेश के तौर पर ही लाया गया था। इसके अलावा अनुच्छेद 108 है जो कि राष्ट्रपति के द्वारा संसद की ज्वाइंट सिटिंग बुलाना, यानी कि ज्वाइंट सिटिंग यानी कि संयुक्त बैठक, ठीक है। संयुक्त बैठक की बात करेंगे तो राष्ट्रपति 108 के अंतर्गत आपका बुलाता है, ठीक है, लेकिन बुलाता तो जरूर है लेकिन अध्यक्षता कौन करता है, ये बात रहा। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट आपके कंफ्यूजन हो जाएंगे कि पूछ दिया जाएगा कि संयुक्त अधिवेशन का अध्यक्षता कौन करता है, तो सीधे आप लोग देखिएगा राष्ट्रपति ऑप्शन में है तो राष्ट्रपति मार देते हैं, लेकिन आप लोग गलत हो जाइएगा। राष्ट्रपति तो बुलाता है लेकिन अध्यक्षता करता है लोकसभा का अध्यक्ष करता है, ठीक है। इसको भी आप लोग याद रखिएगा, लोकसभा का अध्यक्ष आपका क्या करता है, अध्यक्षता करता है, ठीक है। ज्वाइंट मीटिंग जब कब बुलाया जाता है, जब संसद का आपका प्रथम सत्र चल रहा हो, मतलब कि कोई सरकार नया नया चुन कर आया, वो जब प्रथम जो पहला जो सत्र होता है उसके में आपका संयुक्त बैठक बुलाया जाता है। इसके अलावा कोई बिल आपका पास नहीं हो पा रहा है उसमें आपका संयुक्त बैठक बुलाया जाता है, तो आपका 108 के अंतर्गत ही बुलाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि राउत जो नाचा है भारत के किस राज्य का प्रमुख नृत्य है, यानी कि Raut Nacha is major dance of which state of India. तो छत्तीसगढ़ इसका आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। छत्तीसगढ़ के बात करेंगे तो गाड़ी लोक नृत्य है, ठीक है, नाचा तो है ही, गौर मारिया है, सरहुल है, पंडवानी नृत्य बहुत ही फेमस है। एसएससी का मतलब एसएससी का ये या टीसीएस का ये बहुत ही फेवरेट नृत्य है छत्तीसगढ़ का, पंडवानी आएगा पक्का, राउत भी आएगा, पंथी, कर्मा, सैला, ठीक है। तो पंडवानी और राउत जरूर आप लोग छत्तीसगढ़ से रिलेटेड माइंड में एकदम बैठा ही लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा एमपी की बात करेंगे तो कर्मा नृत्य, ठीक है, भगोरिया नृत्य, राय नृत्य, गौर नृत्य, सैला मटकी, इसके अलावा गौर मारिया, गिरदा नृत्य, ठीक है। एमपी से दोस्तों आपका गिरदा नृत्य ये आप बहुत ज़रूरी है, इसको याद रखिएगा, टीसीएस के द्वारा बार बार पूछा जाता है। इसके अलावा विदेशी विदेशिया आपका बिहार से संबंधित है, जात जटिन, झिझिया, सामा चकेवा, जुड़ शीतल, छठ पूजा। छठ पूजा तो आपको पूछा ही जाएगा, ठीक है, किसी न किसी स्वरूप में आपसे पूछा जाएगा कि छठ पूजा किस देवता को समर्पित है, तो सूर्य देवता को समर्पित है। ये कहाँ पर मनाया जाता है, तो बिहार उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। कितने दिनों का ये पूजा है, चार दिनों का पूजा है, ठीक है। इसके अलावा जाट जटिन याद रखना है, बिहार का है। झिझिया याद रखना है, ये भी आपका बिहार का है। ये दोनों आपका बार बार पूछा जाता है। विदेशिया भी बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये इन तीनों को आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है फ्रेंच ओपन 2023 के पुरुष एकल के विजेता कौन है, ठीक है, यानी कि who is the winner of the French Open 2023 men single, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका नोवाक जोकोविच, ठीक है, नोवाक जोकोविच इसका राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पर देखिए महिला एकल, तो महिला एकल का जो विजेता है वो दोस्तों आपका एगा स्विटेक है, ठीक है। कौन है, एगा स्विटेक ही। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की बात करेंगे तो पुरुष एकल के जो विजेता हैं वो दोस्तों आपका नोवाक जोकोविच है, ठीक है। कौन है, नोवाक जोकोविच है। कहाँ के खिलाड़ी हैं, तो सर्बिया के खिलाड़ी हैं, ठीक है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की बात करेंगे तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 के महिला एकल का खिताब है आर्याना समलेका जीती है, जो कि कहाँ की है, बेलारूस की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्रसिद्ध भारतीय संगीतकार उस्ताद खान, उस्ताद अलाउद्दीन खान का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से है? यानी कि with which of the following instrument is the famous Indian musician Ustad Alauddin Khan associated. ठीक है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सरोद। ठीक है, सरोद से संबंधित कुछ और प्रमुख व्यक्ति हैं जैसे कि उस्ताद अली अकबर खां हैं, अमजद अली खां हैं, अयान अली खां हैं, विश्वजीत राय चौधरी हैं और आपका दौलत खां है। ये सभी क्या हैं? तो सरोद वाद्य यंत्र से संबंधित हैं। इसके अलावा पंडित रविशंकर, ये आपके कहाँ संबंधित है? सितार से संबंधित है। पंडित रविशंकर भारत के लिए प्रथम ग्रेमी अवार्ड विजेता है, हमने ऊपर भी डिस्कस किए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रक और कोशिका झिल्ली के मध्यम एक जेली के समान मौजूद पदार्थ को क्या कहते हैं? ठीक है, इसके अलावा अगला है कि what is the jelly like substance present between the nucleus and the cell membrane called. ठीक है, तो राइट आंसर आपका कोशिका द्रव, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोशिका के तीन मुख्य भाग में कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव और केंद्रक होता है। कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अप्रैल 2023 में मोदी ने पूर्वोत्तर भारत में पहला एम्स का उद्घाटन कहाँ किया है? यानी कि where did Modi inaugurated the first AIIMS in North East India in April 2023। ठीक है, तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा गुवाहाटी, असम में किया है। ठीक है, इसके अलावा पिछले साल मोदी ने हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में भी एम्स का उद्घाटन किया था। इसके अलावा मोदी ने मोहाली में भाभा कैंसर अस्पताल का भी उद्घाटन किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि 2022 तक भारत के कितने स्थलीय स्थलीय देश सीमा साझा करता है भारत के साथ? ठीक है, यानी कि how many landlocked countries share border with India by 2022। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका सात हो जाएगा। वो सात देश कौन कौन सा है? तो सात देशों में दो आपका देश आता है, वो आपका आता है पहला पे मालदीव, दूसरा पे श्रीलंका, तीसरा पे अफगानिस्तान, चौथा पे पाकिस्तान, पांचवा पे नेपाल, इसके अलावा भूटान, इसके अलावा बांग्लादेश, चीन, म्यांमार। ठीक है, ये सभी देश हैं जो कि आपका क्या है, भारत के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है। ठीक है, स्थलीय सीमा साझा करता है ये आपका सातों देश। इसके अलावा सबसे लंबी जो सीमा है वो आपका बांग्लादेश के साथ भारत साझा करता है। सबसे छोटी सीमा साझा आपका अफगानिस्तान के साथ करता है, मात्र 104 किलोमीटर का सीमा। बांग्लादेश के साथ कितना करता है? तो ये आपका चार हज़ार छियानवे किलोमीटर का सीमा साझा करता है। ठीक है, इसके अलावा विश्व में सर्वाधिक लंबी सीमा रेखा वाला देश की बात हो अगर की जाएगी तो आपका कनाडा हो जाएगा। इसके अलावा भारत के तटीय राज्यों में सबसे लंबी तट रेखा किसका है? तो गुजरात का है। ठीक है, किसका है? तो गुजरात का है। ठीक है, और सबसे छोटी बात करेंगे तो आपका गोवा का है, दूसरा स्थान आपका आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। इसके अलावा भारत का दक्ष-, दक्षिणतम बिंदु क्या है तो इंदिरा पॉइंट है, उत्तर बिंदु क्या है तो इंदिरा कॉयल है, पूर्वी बिंदु क्या है तो किबूती है, और पश्चिमी बिंदु अगर आपसे पूछे, पूछे जाए तो ये आपका मोती है, ठीक है। क्या है तो मोती है, ठीक है। ये दोस्तों आप देख भी रहे होंगे यहाँ पर आपका ये मैप लगा हुआ है, ठीक है, जो कि बांग्लादेश का है, ठीक है। तो बांग्लादेश के साथ जो भारत है उसका जो सीमा है बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि 4000 लगभग किलोमीटर का सीमा साझा करता है। अगला है कि मालगुडी डेज किस प्रसिद्ध लेखक की एक लघु कहानी का संग्रह है, यानी कि Malgudi Days is collection of the short story by the which fam-, which famous author, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आर के नारायण हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा हैरी पॉटर का जो श्रृंखला है वो किसने लिखा है तो ये लिखा है जे के रोलिंग ने लिखा है। लाइफ ऑफ पाई पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है तो ये लिखा गया है ई एन मार्टेल के द्वारा, ठीक है। इसको भी आपको याद रखने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपका कि finance minister Nirmala Sitharaman announced in 2022 date B C sold, ठीक है। यानी कि which platform will launch the which is the online learning platform oriental in South Asian studies, ठीक है। तो भारत इंडिया, भारत विद्या इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भारत विद्या लॉन्च किया गया निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। प्रधानमंत्री श्री योजना के तहत स्कूल के आदर्श स्कूलों में बदलने की योजना है, तो श्री योजना क्या है इसको भी याद रख लीजिएगा। मिशन कर्म योगी कार्यक्रम क्या है तो इसके तहत सिविल सर्विस के अधिकारियों को ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने सुल्तान जोहर कप 2022 का खिताब जीता है, यानी कि who among the following has won the Sultan of Johor cup 2022, ठीक है। इसका राइट आंसर आपका भारत हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा थॉमस कप जो कि बैडमिंटन पुरुष का कप है 2022 के विजेता कौन है, भारत है। भारत किसे हराया था, इंडोनेशिया को हराया था। थॉमस कप से संबंधित जो प्रश्न आपका क्या बना था 14 जुलाई के शिफ्टों में, तो ये बना था कि थॉमस जो कप है कितने साल के बाद खेला जाता है, किस कितने अंतराल के बाद। इसका राइट आंसर 2 साल के अंतरालों पर ये खेला जाता है। इसके अलावा उबेर कप की बात करेंगे तो ये आपका बैडमिंटन का महिला कप, महिला कप है जो कि 2020 के विजेता कौन है तो साउथ कोरिया है। सुल्तान जोहर कप हॉकी से संबंधित है। इसके अलावा सेफ अंडर ट्वेंटी ट्वेंटी, अंडर ट्वेंटी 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 टू का खिताब किसने जीता है तो भारत ने ही जीता है, ठीक है। कैप्टन कौन थे, शिवजीत सिंह थे। श्रीलंका को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बाबर ने महमूद लोदी और सुल्तान नुसरत शाह को 1529 में डैश के युद्ध में हराकर भारत के मुगल शासन के प्रांत का विस्तार किया था, यानी कि by defeating Muhammad Lodi and Sultan Nusrat Shah in 1529 Babur expanded the Mughal rule in India, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, घाघरा का युद्ध हो जाएगा, ठीक है, घाघरा का युद्ध हो जाएगा। ये सब प्रश्न आपके पर ए, कल के शिफ्ट में पूछे गए हैं, जैसे कि चंदेरी का युद्ध ही पूछा गया है कि चंदेरी के युद्ध में बाबर ने किसे हराया था, मेदिनी राय उसका उत्तर था। कब हुआ था? 1528 में हुआ था। अब पूछ दिया जाए कि घाघरा का युद्ध कब हुआ था, तो घाघरा का युद्ध 1529 में हुआ था। किसने हराया, बाबर ने किसे हराया था? तो महमूद लोदी और सुल्तान शाह को हराया था। इसके अलावा पानीपत का प्रथम लड़ाई कब हुआ था? 1526 में हुआ था। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। इब्राहिम लोदी को हराया था। इब्राहिम लोदी कौन था? तो लोदी वंश का अंतिम शासक था। लोदी वंश का अंतिम शासक तो था ही, इसके अलावा आपका दिल्ली सल्तनत का भी अंतिम शासक लोदी, इब्राहिम लोदी ही साबित हुआ था। 1526 के युद्ध में बाबर ने जीता था और भारत में मुगल समाज का स्थापना किया था। उसके एक साल बाद 1527 में राणा सांगा और बाबर के बीच खानवा का युद्ध हुआ था, आपको मालूम होगा। तो ये भी पूछा जा सकता है 1527 में खानवा का युद्ध में बाबर ने किसे हराया? राणा सांगा को हराया था। बाबर का वास्तविक नाम की बात करेंगे तो जहीरुद्दीन बाबर है। बाबर को कलंदर भी कहा जाता है। बाबर पूर्व में फरगना का शासक बना था, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा 1529 में भी एक युद्ध हुआ था आपका। 1529 में आपका घाघरा का हो गया, 1526 हो गया, 27 हो गया, 28 हो गया, 1530 में तो बाबर मर ही गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, मशहूर कलाकार सितारा देवी की 101वीं जयंती पर निर्माता राजश्री आनंद ने उनके जीवन पर एक चलचित्र बनाने की घोषणा की है। सितारा देवी डैश एक नर्तकी थी, यानी कि किस डांस से संबंधित थी, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका कथक नृत्य हो जाएगा। सितारा देवी किससे संबंधित है? तो कथक से संबंधित व्यक्ति है, ठीक है। इसके अलावा मणिपुरी नृत्य से संबंधित भी कुछ व्यक्ति हैं, वो कौन कौन से हैं? तो सविता मेहता जी हैं, कलावती देवी हैं, चारू माथुर हैं। इसके अलावा ये सभी मणिपुर से हैं। मणिपुर से भी एक एक और हैं गुरु बिपिन सिंह है, ये भी आपका मणिपुर से हैं। ये भी आपका मणिपुर नृत्य के जो संस्थापक है गुरु बिपिन सिंह को ही माना जाता है। मणिपुरी नृत्य आपका क्या का है? तो मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है, इसको भी याद रखिएगा। कल्याण कुट्टियम्मा, रागनी मोहिनीअट्टम की, ए, कल्याण कुट्टियम्मा और रागनी किससे संबंधित है? तो मोहिनीअट्टम से संबंधित है। भरतनाट्यम से संबंधित भी कुछ प्रमुख व्यक्ति हैं, पद्मा सुब्रमण्यम है, रुक्मणी देवी अरुणले हैं। ये सभी कौन से नृत्य से संबंधित है? तो आपका भरतनाट्यम से संबंधित आपके ये नृत्य है, ठीक है। तो ये सभी जो प्रश्न फ्रेंड्स आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लिए गए हैं, बहुत ही टाइम लगा इसे प्रश्नों को चूज करने में। देखिएगा आपका जो मंडे से एग्जाम स्टार्ट होगा फिर से इसमें से प्रश्न जो कि आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो बाकी वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। बाकी अगर क्यूज में ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा नंबर है nine nine seven three seven four one triple six, ठीक है। इस पर आप जो व्हाट्सअप करके क्यूज के बारे में जानकारी ले सकते हैं। क्यूज से बहुत सारे बेनिफिट्स जो कि लड़कों को हो रहे हैं, बाकी आगे भी होते रहेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टेप के वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय, ठीक है।